हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? फिर से एक बार आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में Career Bhai में। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं कि एक IT manager की जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं, यानी कि उसको अपने जॉब में क्या-क्या करना पड़ता है, उसका एक जॉब डिस्क्रिप्शन क्या होता है, सभी के बारे में हम बात करेंगे। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का है, आपको फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों बेसिकली एक IT manager जो है वो किसी भी कंपनी के अंदर उनके जो कंप्यूटर सिस्टम्स होते हैं और बाकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के रिलेटेड जो सिस्टम्स होते हैं उनका स्मूथ रनिंग जो है वो इंश्योर करता है, यानी कि वो सारे के सारे सॉफ्टवेयर्स हो गए, कुछ सिस्टम्स हो गए, वो ठीक तरीके से चले। अब ज़रूरी नहीं कि इसके अंदर सिर्फ सॉफ्टवेयर या ऐसी ही चीज़ें हों, हो सकता है कि हार्डवेयर यानी कि, अ, कोई कंप्यूटर बिगड़ गया है, उसका, अ, स्क्रीन नहीं चल रहा है, सीपीयू नहीं चल रहा है, जो भी है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक ऑफिस के अंदर बिल्कुल ढंग से चलती रहे और साथ ही साथ, अ, उसका जो मेंटेनेंस है वो भी होता रहे, उसका प्रॉब्लम सॉल्विंग भी ये लोग करते हैं और साथ ही साथ ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो कॉस्ट इफेक्टिव वे में करनी होती है। भले ही वो मेंटेनेंस हो या कोई उसके अंदर अगर कोई प्रॉब्लम आ गया है तो उसको रिपेयर करना हो, तो ये सारा कुछ जो है वो कॉस्ट इफेक्टिवली यानी कि इनको कम पैसे में करना होता है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो एक IT manager वहाँ पर मैनेज करता है। तो दोस्तों अब स्पेसिफिक देखते हैं कि इनके जॉब के साथ साथ कौन सी कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आती हैं। तो दोस्तों पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी तो ऑब्वियसली इनका जो, अ, सारा सिस्टम है वो स्मूथली चलता रहे, उसको मैनेज करना, साथ ही साथ, अ, जो भी कोई डाटा ऑपरेशन का एक स्टैंडर्ड है उसके हिसाब से प्लानिंग करना, ऑर्गेनाइजिंग करना वहाँ पर और शेड्यूलिंग करना, ये भी इनका काम होता है। इसी के साथ साथ और एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी इनके ऊपर ये आ जाती है कि जो, अ, नए सिरे से आए हुए लोग हैं जिनको अभी-अभी रिक्रूट किया गया है, बेसिकली रिक्रूट भी यही लोग करते हैं अगर IT department के अंदर है तो, तो रिक्रूट भी यही लोग करते हैं। बाद में उनको जो है वो, अ, ट्रेनिंग करवाना उनका, साथ ही साथ उनका परफॉर्मेंस कैसा जा रहा है इसका इवैल्यूएशन करना, उनका अगर कोई अच्छा काम है तो उनको अप्रेजल्स वगैरह देना, तो ये सारी चीज़ें भी यही लोग करते हैं। और मेनली इन लोगों को जो है वो ट्रेनिंग देना, ये भी इनका काम होता है। और साथ ही साथ ट्रेनिंग किस तरीके से दी जाए, ट्रेनिंग का प्रोग्राम, अ, किस तरीके का होगा, ये लोग डिज़ाइन भी करते हैं। साथ ही साथ दोस्तों सिस्टम पॉलिसीज़ और प्रोसीजर्स को जो है वो, अ, डिज़ाइन करना, डेवलप करना, उनको इम्प्लीमेंट करना, तो ये सारी चीज़ें भी इन्हीं के पास आती है, क्योंकि यही लोग इसके अंदर एक्सपर्ट होते हैं। तो नई-नई टेक्नोलॉजी लाना आपके सिस्टम के अंदर, उसको, अ, डिज़ाइन करना कि इस ऑफिस के अंदर ये किस तरीके से काम करेगा, इस ऑफिस का काम करने का तरीका क्या है, उसके अंदर हम इस नए टेक्नोलॉजी को इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे या नई टेक्नोलॉजी पॉलिसी को कैसे इंट्रोड्यूस करेंगे, तो ये सारी चीज़ें भी इनको देखनी पड़ती हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों, अ, पूरा का पूरा जो कॉन्फिडेंशियल डाटा होता है उसकी सिक्योरिटी की तरफ ध्यान देना और साथ ही साथ एक्सेस किन लोगों को होगा उसके लिए किस तरीके की सिक्योरिटी लगानी पड़ेगी, किस तरीके के पासवर्ड्स लगाने पड़ेंगे और कौन से लेवल के आदमी को जो है वो डाटा एक्सेस करने की अथॉरिटी होगी, ये सारी चीज़ें जो है वो ये लोग डिसाइड करते हैं। साथ ही साथ डाटा का जो बैकअप लिया जाता है वो कहाँ पर लिया जाएगा, उसको एक्सेस करने के लिए किस तरीके की प्रोसीजर होगी, ये सब कुछ भी ये लोग डिज़ाइन करते हैं। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कुछ इम्पोर्टेंट डेटा होता है तो वो अगर सिर्फ आप सिस्टम्स के अंदर छोड़ देंगे वैसा ही सेव करके, तो हो सकता है कि किसी सिस्टम के अंदर का हार्ड ड्राइव वगैरह करप्ट हो जाए, तो सारी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन कुछ इस तरीके से गायब हो सकती है। तो इसकी वजह से उसका सही जगह पर बैकअप रखना, एक सेफ जगह पर बैकअप रखना बहुत ज़रूरी होता है। इसके अलावा दोस्तों कई आईटी कंपनियां ऐसी भी होती हैं जो कि बाहर के लोगों को उनकी सिस्टम्स वगैरह बना करके देखती हैं, यानी कि सॉफ्टवेयर सिस्टम्स होती है जिनके ऊपर उनका काम चलता है। तो ये सॉफ्टवेयर सिस्टम्स जो है वो डिज़ाइन करके भी कई सारी आईटी फर्म्स देती हैं। तो ऐसे सिचुएशन में IT manager का जॉब ये भी हो जाता है कि कस्टमर की नीड्स क्या है उनको समझना, उनको किस तरीके के प्रॉब्लम्स आ रहे हैं उनको समझना और उसके हिसाब से अपने प्रोडक्ट के अंदर जो है वो बदलाव करना, तो ये भी इनका काम होता है। या बदलावों को वहाँ पर सजेस्ट करना कि हम ऐसा कर सकते हैं, वैसा कर सकते हैं, कस्टमर की ये नीड है, वो नीड है, तो उसके हिसाब से चेंजेस करना भी इनको आना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों और एक इम्पॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी ये हो जाती है कि प्रॉब्लमेटिक एरियाज़ को वहाँ पर आइडेंटिफाई करना, क्योंकि कई सारी सिस्टम्स ऐसी होती हैं जहाँ पर किसी स्पेसिफिक ऑपरेशन में प्रॉब्लम आता है जिसकी वजह से उसका पूरा रिपल इफेक्ट हो जाता है, यानी कि आगे की पूरी सिस्टम जो है वो रुक जाती है, आगे के लोग काम नहीं कर पाते हैं क्योंकि कोई एक फंक्शन उस सिस्टम के अंदर का जो है वो ढंग से चल नहीं रहा होता है। तो ऐसे प्रॉब्लमेटिक एरियाज़ को आइडेंटिफाई करना और उसके ऊपर सोल्यूशन निकालना, अगर वो चीज़ ठीक होने में बहुत समय लगने वाला है तो उसके लिए अल्टरनेटिव क्या किया जा सकता है, अभी के लिए हम क्या कर सकते हैं, इसके ऊपर भी सोल्यूशन ढूंढना, ये इनका काम होता है। इसके अलावा दोस्तों जो जनरल इनकी सिस्टम होती है उसके सिक्योरिटी का वगैरह ऑडिट करना, ये भी इनका काम होता है कि सब कुछ ठीक चल रहा है, नहीं चल रहा है, कुछ प्रॉब्लम्स आ रहे हैं या कोई नए थ्रेट्स आ रहे हैं, तो इस तरीके का जो है वो ऑडिट भी इन लोगों को करना पड़ता है। इसके अलावा जो बहुत इंपॉर्टेंट एसेट्स होते हैं उनको प्रिजर्व कैसे किया जाए, उनका बैकअप कैसे किया जाए, उसकी सिक्योरिटी की तरफ ध्यान देना, जो कि मैंने पहले कहा, तो ये भी इनके काम में आता है। और साथ ही साथ जो एनुअल बजट होता है उसके अंदर स्टडी करना और कुछ ऐसे सोल्यूशन देना जिसकी वजह से ये बजट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा कॉस्ट एफिशिएंट हो, या हम कहें कि जो डे टू डे वर्किंग है वो ज़्यादा से ज़्यादा कॉस्ट एफिशिएंट हो, तो पैसा बचाने वाले सॉल्यूशंस देना ये भी इनका काम होता है। हालांकि ये जो सॉल्यूशंस है वो सिर्फ अपने फील्ड से रिलेटेड ही देते हैं, यानी कि आईटी वाले डिपार्टमेंट में क्या-क्या कर सकते हैं जिसकी वजह से आ, हमारा जो है वो थोड़ा सा बजट बच सकता है या पैसा बच सकता है, इसके ऊपर ये लोग वहाँ पर सजेशंस देते हैं। तो दोस्तों ये सारी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं एक IT manager की। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से कुछ वैल्यू मिलती है तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।